नमस्चार, एक बाइशी स्वागेत करते हूं आपका ओके क्रेजिट में और आज हम जिस बिजनस के बारे में आपसे बात करने वाले हैं वो आप देखकर आइडिया लगा सकते हैं कि मैं कहीं हरी-भरी जगा पर खड़ी हूं और जिस business को लेकर आज हम आपसे बात करेंगे, जिस business को लेकर आज हम आपसे tips शेयर करेंगे, वो business है nursery का. Nursery के business को लेकर तमाम पहलों को आज समझने की कोशिश करेंगे उनसे जो इस business में already involved हैं. लेकिन उससे पहले आपसे ही गुजारिश करूँगी कि आप हमारे चानल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन का बटन जरूर दबाएं ताकि अपडेट्स आप तक पहुँशते रहें, इसके अलावा आप वीडियो को एंट तक देखेगा, अगर आपको पसंद तो लाइक कीजेगा और कमेंट्स के जरी हमें बताएगा कि किस तरह के वीडियो आप और देखना चाहते हैं, बिजनस को लेकर. तो चलिए नर्सरी के बिजनस की बारीकियों को जानने के लिए सीधे चलते हैं, इनके ओनर के पास और जानते हैं कि कितनी लागत में इन्होंने ये बिजनस शुरू किया था, कितने साल हो गए और कितना प्रॉफिट अब तक कमाया है, वो तमाम चीजे जानने की कोशिश क करेंगे जो आपके और हमारे जहन में लगातार चलती हैं बिजनस को लेकर तो चलिए तो मैंसुख खड़ी हूँ इस नर्सरी की ओनर के साथ जिनका नाम मांसी और मांसी आपके नाम पर ही ये नर्सरी अचा सबसे पहले बताएं कि नर्सरी स्टार्ट करने का आइडिया कहा अच्छ मेरे फादर अगरिकल्च में जॉब करते थे देन वहां से पापा को थोड़ा तोड़ा गार्डनी का शॉप भी था ते फिर पापा ने खुद की एक ये शॉप खोले और अपने थोड़े बगीच्चे भी है देन थोड़ा थोड़ा पापा ने आइडिया दिया द यह लगी हमारी को इंबस्मेंट 10 lakhs और अगर आपको छोटे पेमाने पे इस स्टार्ट करना है तो आपका जिसे एक लाग से स्टार्ट कर सकते है आप इसे यह टू लेक जिस तर आपने एक्स्टेंड करना है जिससे आपने सोच चाहे कि हमें इतने अरिया में जगश चाही जिसे हमें भी लगे थे वन तू तू लगे थे लगे थे दैन अब हमारा बिजन्स काफी अप्या चलते है जिसे प्लांट्स लेक आते हैं, कई सीडलिंग्स आते हैं, गमले आते हैं उन्ठीजों में ज्यादा दोई चीज़ें यूज़े होती हैं, मिट्टी और खार बस इसके लिए यूज़े और बागी जो हमारी अंटिसेप्टिक्स जो भी होते हैं वो आते नहीं है फिलाल कि हम अगर आपको किसी को बिजनस शुरू करना है, तो उसके लिए क्या टिप्स हैं, शुरुवाती दौर पे, मिनिमम अमाउंट में? Minum amount में 2 lakhs, अगर पिसनिस स्टाट करना तो और अगर थोड़ा एक्स्टेंट करना है, जादा बड़े अरिया में स्टार्ट करना है तो 5 lakh मानके चलिया कैसी अरिया में नर्शरी होनी चाहिए? मैक्सिमम तो रोल हेड पे होनी चाहिए और या तो फिर जहां मार्किट के बीच में होनी चाहिए कि जो मैक्सिमम तीबतियन लोग होते हैं जो उनको इन चीजों में काफी इंफ्रस्ट रोते हो तो जो भागी फोर्नर जाते हैं तो अब वो गल्यों में घुमते नहीं है तो फिर ये रोल हेड पे तो वो आते जाते हमारा काफी जो मतलब है एड़टाइजमेंट उनी के थू हो जाते हैं जैसे कि इनों ने बताया कि कोई भी बिसनस शिरुवाती तो पर नहीं चलता आपको थोड़ा साथ ताइम देना पड़ता है और साथी साथ इनों ने यह भी बताया कि 13 साल इनके बिसनस को हो गए हैं जिन में से 2 साल इनको मशक्कत करनी पड़ी और उसके बाद इनका बिसन करते हैं और कुछ और प्लांट के बारे में जाने की कोशिश करते हैं जैसे किसी ने नर्सरी ओपन करनी है अपनी नियू तो वो इस चीज का खास धान रखे कि उस टाइम सीजन के अकॉर्डिंग कौन से प्लांट्स लाना जादर जरूरी होंगे बाकि जो ऑल सेजन प्लां कि दो टाइप के मिलेंगे कुछ हाथ से बने होते हैं और कुछ मशीन दवारा त्यार किये जाते हैं हमारा जादातर हैं में कमला जादा बिखता है इसमें हमें काफी प्रॉफिट होता है इसको हम बोलते हैं कोको पीट इसको मैक्सिमम लोग बाहर से खरिदना पसंद करते ह बट ये घर पर भी त्यार हो जाती है और आपके पास प्रवाइड हो वहां पे तो और इसमें हम प्लांक की कटिंग स्टार करते हैं बेसिकली ये इसी चीज़ के लिए यूज होती है अधरवाज ये किसी प्लांट में यूज नहीं होती है तो इस वीडियो के जरिए मैंने बहुत सारी चीज़ेंआपको बताने के लिए बिजनस के लिहाद से यह बहुत अच्छा मौका है आपको बताने के लिए किस तरह से करोना काल में भी बिजनस शुड़ू कर सकते हैं और आप देख भी सकते हैं कि इस वक्त भी कस्टरमर्स आ रहे हैं तो चलिए मुझे दीजिए इजाज़त और एक बार फिर से आप से ही करूँगी कि आप हमारे चानल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, बेल आइकॉन का बटन दबाएगे ताकि तमाम अफडेट से आप तक पहुंचे, मुझे दीजिए इजाज़ एक और नए वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर होंगी, तब तक के लिए, बबाए